बिस्तर का सुकून छोड़कर एक कागज़ी सी हंसी ओढ़कर, बिस्तर का सुकून छोड़कर एक कागज़ी सी हंसी ओढ़कर, अपने अक्स से झगड़कर, अपने अक्स से झगड़कर बस्ता लिए रोज़ाना दफ्तर चले जाते हैं। अपने अक्स से झगड़कर बस्ता लिए दफ्तर चले जाते हैं। जिम्मेदारियों के बोझ तले, जिम्मेदारियों के बोझ तले अब ये आईने से भी नज़र चुराते हैं। जिम्मेदारियों के बोझ तले अब ये आईने से भी नज़र चुराते हैं। देख जो लें आँखों में खुद की, देख जो लें आँखों में खुद की, कुछ बिखरे से अरमान नज़र आते हैं। देख जो लें आँखों में खुद की तो कुछ बिखरे से अरमान नज़र आते हैं। आने ना पाए आँखों से वो बाहर, कि आने ना पाए वो अरमान आँखों से बाहर, इसलिए अब वो खुद से ही नज़र चुराते हैं। ख्वाबों की चादर उतार कर, ख्वाबों की चादर उतार कर वो हर मौसम बावक्त दफ्तर पहुंच जाते हैं। तसव्वुर में है, तसव्वुर में है ज़हन पर हाज़िरी वो दफ्तर में लगाते हैं। तसव्वुर में है ज़हन पर हाज़िरी वो दफ्तर में लगाते हैं। करके अरमानों से सौदा कुछ यूं वो रोज़ी कमाते हैं। हाँ थोड़ी अलग हूँ, हाँ थोड़ी अलग हूँ मगर इतनी गलत भी नहीं। थोड़ी अलग हूँ मगर इतनी गलत भी नहीं कि खूबियाँ मुझ में थोड़ी कम हैं पर ऐब ही ऐब तो फ़कत नहीं। कि खूबियाँ मुझ में थोड़ी कम हैं पर ऐब ही ऐब तो फ़कत नहीं। तलब बस सुकून की है, तलब बस सुकून की है कि चांद तारों की मुझे कोई हिरस नहीं। तलब बस सुकून की है कि चांद तारों की मुझे कोई हिरस नहीं। बातें मेरी कुछ अजब ही हैं पर मायने उनके बेवक़त नहीं। बातें मेरी कुछ अजब ही हैं पर मायने उनके बेवक़त नहीं। हाँ थोड़ी सी अलग हूँ मगर इतनी गलत भी नहीं। गहराई से जानने की अगर कोशिश करो, गहराई से जानने की अगर कोशिश करो तो मुश्किलें बहुत मिली, मुश्किलें बहुत मिली पर अकेले चलने से अब मैं डरती नहीं। रास्ते भटक जाती हूँ अक्सर पर मंजिल से नज़र भटकती नहीं। ख्वाब वो बातें समझाने का है, ख्वाब दुनिया को वो बातें समझाने का है जो ये दुनिया देखकर भी समझती नहीं। हाँ माना थोड़ी सी अलग हूँ पर ऐब ही ऐब तो फ़कत नहीं। कुछ लफ्ज़ हैं कुछ जज्बात हैं, कुछ लफ्ज़ हैं कुछ जज्बात हैं, कुछ मेरे ख्वाब हैं कुछ मेरे हालात हैं। कभी हंसी सुबह तो कभी स्याही सी रात है, कभी हंसी सुबह तो कभी स्याही सी रात है। कभी सही कभी गलत कभी समझ के भी वो पार है। ये मेरी लिखावटें कैसी हैं मालूम नहीं, बस मेरे दिल वाली बात है।
पास जब कोई ना था उस वक्त से स्याही पन्ने का साथ है। ये मेरी लिखावटें कैसी हैं मालूम नहीं, बस मेरे दिल वाली बात है। तो इतना लिखते लिखते मैंने बस ये सोचा कि अभी भी सुकून क्यों नहीं मिल रहा है, और ये उसी बारे में है कि एक सुकून को मैंने कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा, एक सुकून को कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा हमने, वक्त बीतता गया बेचैनियाँ बढ़ती गई, पता लगा कि दुनिया की भीड़ में है सुकून कहीं नहीं, पता लगा कि दुनिया की भीड़ में है सुकून कहीं नहीं, कि हर सवाल का जवाब हो ये ज़रूरी नहीं, कि हर सवाल का जवाब हो ये ज़रूरी नहीं। जैसे फूल अपने वक्त आने पर ही खिलते हैं, वैसे ही कुछ सवाल के जवाब वक्त आने पर ही मिलते हैं। तो अगर तो अगर ना मिले किसी सवाल का जवाब तो वक्त पर छोड़ दो, ना मिले किसी सवाल का जवाब तो वक्त पर छोड़ दो, वक्त ही है गुजर जाएगा, दिन ढल गया तो क्या कल नया सवेरा आएगा।